Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था टॉप एमसीक्यूज। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ग्रामर पार्ट, जिसमें हम हर एक ग्रामर को एकदम डिटेल से समझेंगे, जिसमें वॉइस, नरेशन, क्लॉज, टेंस से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस को आज हम वीडियो के माध्यम से अच्छे से और बहुत ही शानदार तरीके से समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। ये आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो इस तरह से आएगा, डू एज डायरेक्टेड, जैसा कहा जा रहा है वैसे आपको करना है। तो ये जो क्वेश्चंस है ये आपके 10 नंबर के आने हैं, यानी कि आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप समझिए कि आपका 10 नंबर पक्का है। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, if it doesn't rain the crop will fail. यदि बारिश नहीं होगी तो क्रॉप यानी जो फसल है वो फेल हो जाएगी। यदि बारिश नहीं होगी तो फसल फेल हो जाएगी। ये आपका सेंटेंस है। अब इस सेंटेंस में क्या करना है, rewrite the sentence using unless in place of if. देखिए सेंटेंस का जो सेंस है वो वही रहना चाहिए, लेकिन हम यूज करेंगे इफ की जगह पे अनलेस का। ठीक है, तो अनलेस अपने आप में नेगेटिव है, यानी सेंटेंस को वो नेगेटिव कर देता है। तो इसे हम किस तरह से लिख सकते हैं, तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे, इफ इट डजंट रेन। तो यदि हम लिखते हैं अनलेस, ये हो गया अनलेस, और मैंने कहा कि अनलेस अपने आप में क्या है, नेगेटिव है, तो अनलेस उसके बाद हो जाएगा इट रेन्स। रेन्स क्यों आया, क्योंकि ये प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो इसलिए डजंट को हटा दिया हमने और उसकी जगह पे हमने लिखा अनलेस इट रेन्स। ये अपने आप में पॉजिटिव है, यानी जब तक बारिश नहीं होगी। और हमने टेंस में पढ़ा हुआ है कि ही सी इट और कोई भी एक वचन, कोई भी एक वस्तु या एक व्यक्ति है, तब हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या फिर ईएस लगाते हैं। तो इसलिए रैन का क्या हुआ, रेन्स। हमने रैन मीन्स बारिश होना, तो ये हो गया रेन्स। अनलेस इट रेन्स, बाकी जो है ये सेम रहेगा, the crop will fail, the crop will fail.
इस तरह से सेंस वही है, जब तक बारिश नहीं होगी जो फसल है वो फेल हो जाएगी, या यदि बारिश नहीं होगी, ठीक है, अनलेस मीन्स होता है यदि नहीं, ऐसा भी बोल सकते हैं। यदि बारिश नहीं होगी तो क्रॉप जो है, फसल जो है वो फेल हो जाएगी, ऐसा। नेक्स्ट देख लेते हैं, she is very proud, she will not beg for her livelihood. यहाँ पे सेंस समझिए कि उसे बहुत गर्व है, she is very proud, okay, उसे बहुत गर्व है। She will not beg for her livelihood, और वो अपने जीवन यापन के लिए कभी भी भीख नहीं मांगेगी, या कभी भी नहीं, वो भीख नहीं मांगेगी अपने जीवन यापन के लिए। ओके, तो यहाँ पे यूज करना है use too to and rewrite the sentence. यहाँ पे हमें किन का यूज करना है, टू टू का। तो सेंस हमारा वही रहेगा, बस हमें टू टू का यूज करना है। तो शी इज वेरी प्राउड, तो यहाँ पे जो वेरी है ना, इसकी जगह पे हम लिखेंगे ये वाला टू। उसके बाद आगे हम जैसे ही टू लिखते हैं, जैसे ये प्राउड हो गया, एडजेक्टिव है, इसके बाद जैसे ही हम दूसरा टू लिखते हैं ना, तो दूसरा टू लिखने के बाद डायरेक्ट हम क्या लिखते हैं, वर्ब लिखते हैं। क्या लिखते हैं, वर्ब। तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे, कैसे, शी इज वेरी की जगह पे टू, टी डबल ओ वाला to, she is too proud, ये हो गया प्राउड। उसके बाद शी विल नॉट, इसको हटा देते हैं, इसकी जगह पे हम क्या लिखेंगे, टू, और उसके बाद डायरेक्ट वर्ब। वर्ब क्या है, बेग, बेग वर्ब है, भीख मांगना, तो यहाँ पे आ जाएगा beg. She is too proud to beg, और आगे जितने भी हैं उनको हम आगे एज इट इज लिख देते हैं, बेग फॉर हर लाइवलीहुड, इस तरह से। She is too proud to beg for her livelihood, sense वही है। ओके, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। बस आपको याद रखनी है कि वेरी की जगह पे टी डबल ओ वाला लिखना है टू, उसके बाद जो एडजेक्टिव है उसे लिखना है, और जो कॉमा के बाद जो भी है उसे हमें क्या करना है, उसे हमें एस्केप करना है, और डायरेक्ट जो दूसरा टू है उसको लिखने के बाद वर्ब, और वर्ब के बाद जितने भी वर्ड है उसे हम एज इट इज लिख देते हैं। Now let's see the next question. Our next question is, father said to his son, go and pay for, uh, pay your fees.
चेंज द नरेशन, यहाँ पे हमें नरेशन चेंज करना है। ये डायरेक्ट नरेशन में दिया दिया हुआ है, इसे हम इनडायरेक्ट नरेशन में कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, फादर ने अपने सन को, अपने बेटे को कहा, क्या कहा, जाओ और फीस को पे करो। कुल मिला के यदि आप हिंदी में समझे तो एक फादर अपने बेटे को क्या कर रहे हैं, आदेश दे रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं। तो यहाँ पे सैड की जगह पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे फादर, सैड नहीं लिखेंगे क्योंकि फादर क्या कर रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे ordered, <clears throat> father ordered to his son, to his son, to लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे हम सीधा डायरेक्ट लिखेंगे his son. Father ordered his son. उसके बाद ये इंपरेटिव सेंटेंस है, आदेश दे रहे हैं, तो इंपरेटिव सेंटेंस में हम किन का यूज करते हैं, टू का यूज करते हैं। तो यहाँ पे टू लिखेंगे। उसके बाद टू के बाद हम लिखेंगे to go and pay your fees, तुम्हारे फीस नहीं, उसके फीस को, लड़के के फीस को। तो लड़का है इसलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हिज, उसके बाद फीस को फीस, ऐसा। लड़की रहती तो हर फीस, ऐसा, ठीक है। तो father ordered his son to go and pay his fees. Now let's see the next question. Our next question is who wrote this letter? Change the voice. यहाँ पे वॉइस चेंज करना है, ये एक्टिव वॉइस में दिया हुआ है, इसे हमें पैसिव वॉइस में लिखने हैं। हमेशा याद रखिए कि पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज की जाती है, हमेशा, ये आप याद रखिए। Who wrote this letter, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, ये इस तरह से है, ये पास्ट इंडेफिनिट में है, पास्ट टेंस में, और क्वेश्चन किया जा रहा है कि इस पत्र को किसने लिखा, हु रोट दिस लेटर। इसी को हम ऐसा ऐसा बोल सकते हैं, यह लेटर किसके द्वारा लिखा गया, यह लेटर किसके द्वारा लिखा गया। तो इसे हम दो तरीके से लिख सकते हैं, एक ऐसा बाय हुम, बाय हुम का यूज करके, बाय हुम, और ये पास्ट सिंपल का है इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे वॉज। क्या लिखेंगे, was. By whom was this letter, by whom was this letter. और राइट मीन्स होता है लिखना, तो राइट की जो थर्ड फॉर्म है वो है written. By whom was this letter written. Letter एक है इसलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, वॉज। यदि लेटर्स होते तब हम यहाँ पे क्या लिखते, वर लिखते। ये आप हमेशा याद रखिए। By whom was this letter written. एक तरीका और मैं बता रहा हूं जिसमें हम हु का यूज करते हैं, तो वो होगा who was this letter written by, by को लास्ट में लिखते हैं। अब ये क्वेश्चन वाला है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। Who was this letter written by, या फिर by whom was this letter written. Okay, तो दो तरीके से हम जो है इस तरह से, अ, वॉइस को चेंज कर सकते हैं। आई होप कि आप ये चीजें समझ रहे हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, अ, ओपन द डोर, यहाँ पे भी, अ, चेंज करना है voice, change the voice. Okay, तो यहाँ पे ओपन द डोर ये क्या है, इंपरेटिव सेंटेंस है। और इंपरेटिव सेंटेंस में यदि हम वॉइस चेंज करते हैं, यानी पैसिव वॉइस में हम लिखते हैं, तब हम लेट का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, लेट का। तो यहाँ पे आ जाएगा लेट, उसके बाद हम लिखते हैं object the door, let the door. उसके बाद हम किसका यूज करते हैं, बी का यूज करते हैं, let the door be open, और ये हो जाता है ओपन। इस तरह से, इस तरह से, यानी, अ, दरवाजा को खोलो या दरवाजा को खोल दिया जाए, यही होता है पैसिव वॉइस। तो यदि हम स्ट्रक्चर की आदि बात करें तो ये होता है let plus object plus be plus verb की third form, let plus object plus be plus verb की third form. Okay, now let's see the next question. Our next question is, he said to me the earth revolves round the sun. Change the narration, narration change करना है। उसने मुझसे कहा, क्या कहा कि जो पृथ्वी है वो सूर्य की चक्कर, सूर्य के चक्कर लगाती है। तो सूर्य के चक्कर लगाती है, पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है, ये क्या है, ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है और इसमें हम कोई भी हस्तक्षेप नहीं कर सकते। इट मीन्स हम इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, ही सेड टू मी, तो ये एज इट इज रहेगा, ही सेड टू मी, या हम बोल सकते हैं सेड टू की जगह पे हम लिख सकते हैं टोल्ड, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ही टोल्ड मी या he said to me that, सिर्फ हम दैट का यूज करेंगे, that the earth, the earth revolves round the sun, इस तरह से। He said to me या he told me that the earth revolves round the sun. Okay, so इस तरह से earth. Next देख लेते हैं, my father is so old that he can not walk. यहाँ पे मेरे फादर इतने ओल्ड है कि वो वॉक नहीं कर सकते। यहाँ पे क्या करना है सेंटेंस में, rewrite the sentence using too to in place of so that. यहाँ पे हमें सो that की जगह पे टू टू का यूज करना है। तो यहाँ पे सो की जगह पे हम क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे, ये वाला टू। उसके बाद इस टू के बाद डायरेक्ट क्या लिखेंगे, वर्ब। देख लेते हैं, my father is to, so की जगह पे हमने क्या लिखा, to, my father is too, उसके बाद ओल्ड, उसके बाद हम लिखेंगे सेकेंड टू, और उसके बाद हम डायरेक्ट क्या लिखेंगे, वॉक, यानी वर्ब को लिखेंगे टू वॉक। तो इस तरह से my father is too old to walk, मेरे पिताजी इतने ओल्ड है कि वो चल नहीं सकते। यहाँ पे नेगेटिव, कैन नॉट वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे सीधा हम डायरेक्ट टू के बाद सीधा वर्ब लिखेंगे। तो इस तरह से नेक्स्ट देख लेते हैं, the report that he has failed is incorrect, pick out the subordinate clause. Subordinate clause को हमें क्या करना है, पिक आउट करना है। सबऑर्डिनेट क्लॉज इट मींस, इसे हम कहते हैं डिपेंडेंट क्लॉज, यानी जो मेन क्लॉज पे डिपेंड रहे। ठीक है, तो डिपेंड कौन सा क्लॉज है उसे हमें पिक आउट करना है। The report that he has failed is incorrect. देखिए इस सेंटेंस को देखिए, द रिपोर्ट इज इनकरेक्ट, जो रिपोर्ट है वो क्या है, इनकरेक्ट है। यानी, अ, ये इस सेंटेंस को हम बोल रहे हैं तो किसी भी सेंटेंस की आवश्यकता नहीं है। रिपोर्ट इनकरेक्ट है, यानी रिपोर्ट जो है वो गलत है। बस सेंटेंस अपने आप में क्या है, स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंट है। तो ये मेन क्लॉज है हमारा। अब सबऑर्डिनेट क्लॉज कौन सा होगा, जो डिपेंड हो, किस पे डिपेंड हो, इस मेन क्लॉज पे डिपेंड हो। तो वो ये है दैट ही हैज फेल्ड, कि वह फेल हो गया है, कि वह फेल हो गया है, कि वह फेल हो गया है। इस सेंटेंस को यदि मैं बोलता हूं तो आपको अधूरा लग रहा है ना कि वो फेल हो गया है, अधूरा लग रहा है ना। तो इसलिए ये होगा हमारा सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो यदि आपको लिखना होगा तो आप लिखेंगे इसी को ही, यानी कि यहाँ पे आप लिख देंगे दैट He has fell, ये आपका क्या है, इस तरह से आप लिख लेंगे सबऑर्डिनेट क्लॉज, क्योंकि आपको इसी को पिक आउट करना है। नेक्स्ट देख लेते हैं। Our next question is Kavita found the missing keys, change the sentence in relative clause. Relative clause में हमें इस सेंटेंस को चेंज करना है। तो रिलेटिव क्लॉज क्या होता है? Relative clause it means adjective clause, यानी जो विशेषण की तरह कार्य करे। अब विशेषण क्या होता है? विशेषण जो किसी नाउन या फिर प्रोनाउन की विशेषता बताए। अब विशेषता कैसे बता सकता है? अलग अलग तरीके से, कि जैसे चाबी के बारे में बताए या जो व्यक्ति दिया हुआ है, कविता है, उसके बारे में विशेषता बताए। तो इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग हमें इसको इसे जो है चेंज करने हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि कविता ने चाबी पाई, ठीक है, और वो जो चाबी थी वो कैसी थी? मिसिंग थी, गुमी हुई थी, ठीक है। तो जो गुमना है वो क्या है? उसकी विशेषता है, चाबी की विशेषता है, तो उसी को अलग अलग लिखना है। कविता ने चाबी पाई, चाबी की विशेषता क्या है कि चाबी गुमी हुई थी, तो गुमना क्या है, वो एक विशेषता है। या अच्छा है, चाबी छोटी है, चाबी बड़ी है, ढेर सारी है, तो ये सब क्या है, विशेषता, यानी अलग अलग तरीके से। तो यहाँ पे जो सेंटेंस में जैसी भी विशेषता बताई गई है उसके अकॉर्डिंग हमें देखने हैं। तो यहाँ पे change the sentence in relative clause में हमें चेंज करने हैं। तो पहले हम इसे कैसे लिख सकते हैं, देखिए कविता, कविता फाउंड, कविता ने क्या पाई, कीज, द कीज, कविता ने चाबियां पाई, ये मेन क्लॉज है। अब इसमें रिलेटिव क्लॉज कैसे ऐड कर सकते हैं? अब कविता ने जो चाबियां पाई वो कैसी थी, तो यहाँ पे हम विच का यूज कर सकते हैं, विच, और ढेर सारी चाबियां थी इसलिए हमने वर का यूज किया, विच वर। उसके बाद हम लिख सकते हैं मिसिंग, कविता ने ढेर सारे सारी चाबियां पाई जो कि क्या थी, गुमी हुई थी या जो मिसिंग थी, विच वर मिसिंग। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा है रिलेटिव क्लॉज या फिर एडजेक्टिव क्लॉज। तो इस तरह से हम बना सकते हैं। Now let's see the next question and the last question है ये, Abdul give me a pen, change the voice. यहाँ पे हमें वॉइस चेंज करने हैं, यानी एक्टिव वॉइस में दिया है, इसे हमें पैसिव वॉइस में चेंज करने हैं। अब्दुल ने मुझे एक पेन दिया या अब्दुल ने हम मुझे एक पेन दिया है, इसी को मैं अलग तरीके से कैसे बोलता हूँ, यानी पैसिव वॉइस में अब्दुल के द्वारा मुझे एक पेन दिया गया, या फिर मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि एक पेन अब्दुल के द्वारा मुझे दिया गया। तो इसे हम अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं, दो तरीके से, क्योंकि क्योंकि इसमें देखिए मी एक ऑब्जेक्ट है, और अ पेन भी एक ऑब्जेक्ट है, दो ऑब्जेक्ट है इसमें, तो दो तरीके से हम बना सकते हैं। एक तरीका ये है कि आई, यानी मैं इसे मैं पहले लिखता हूं तो ये सब्जेक्टिव केस में जैसे ही आता है तो ये मी का आई हो जाता है, तो आई, और ये पास्ट टेंस का है इसलिए हम वॉज लिखेंगे, आई के साथ वॉज ही आता है, तो आई वॉज। और हमेशा मैंने बताया है कि पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज होती है, तो आई वॉज ये गिव सेकेंड फॉर्म में है तो इसका थर्ड फॉर्म क्या होगा, गिवन। आई वॉज गिवन, मुझे क्या दिया गया, अब लिखेंगे a pen. I was given a pen, किसके द्वारा, बाय अब्दुल, तो अब्दुल के द्वारा। इस तरह से यदि मैं अ पेन को पहले लिखता हूं तो क्या होगा यहाँ पे, अ पेन, उसके बाद अ पेन, ये भी एक है, एक वस्तु है, इसलिए हम लिखेंगे वॉज। अगर ढेर सारे पेन होते तब क्या लिखते, अब ढेर सारे पेन होते तो वर लिखते, तो अ पेन वॉज, फिर हम वर्ब लिखेंगे गिवन। उसके बाद जैसे मैं लिखूंगा सेकेंड ऑब्जेक्ट मी को, तो यहाँ पे आ जाएगा टू मी लिखेंगे, सिर्फ मी नहीं लिखेंगे, टू मी, इसको आप याद रखिए। यदि हम पेन को पहले लिखते हैं तो किसी इंसान, किसी कोई व्यक्ति के पहले हम लिखेंगे to. A pen was given to me, उसके बाद बाय अब्दुल, ये इस तरह से। तो इस तरह से हम जो है वॉइस को चेंज कर सकते हैं दो अलग-अलग तरीकों से। आई होप कि आपको ये वीडियो लेक्चर, ये ग्रामर बहुत अच्छे से समझ आया होगा। अगर नहीं आया होगा तो आप जरूर कमेंट करिए। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।